Subscribe to the Top 5 Bollywood channel and press the bell icon for latest updates. दोस्तों, Bollywood के लेजेंडरी सुपरस्टार rishi kapoor आज हमारे बीच नहीं रहे। जी हां दोस्तों, rishi kapoor को सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रही थी, जिसके बाद उनको मुंबई के हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था और आज सुबह उनकी डेथ हो गई। rishi kapoor के भाई रणधीर कपूर ने सबसे पहले मीडिया से कहा था कि उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और ट्विटर पे Bollywood के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन ने सबसे पहले उनके दिल के दुख बयां किया। दोस्तों, Bollywood की एक्ट्रेस alia bhatt को जब rishi kapoor की खबर का पता चला तो वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई और रोने लगी। alia bhatt ranbir Kapoor के साथ हॉस्पिटल भी आई थी। दोस्तों, आपको बता दें कि 2018 में rishi kapoor को कैंसर की बीमारी का पता चला था और तब से वो कैंसर की बीमारी से लड़ रहे थे। इस दौरान ranbir Kapoor काफ़ी डिप्रेशन में रहते थे और उनके साथ उनको सपोर्ट करने के लिए alia bhatt हमेशा उनके साथ रहती थी। alia bhatt ने कपूर फैमिली को हमेशा से सपोर्ट किया है। alia bhatt सुपरस्टार rishi kapoor के भी दिल से काफ़ी करीब थी और rishi kapoor उनको बिल्कुल अपनी बेटी समझते थे। दोस्तों, alia bhatt rishi kapoor की खबर से अब काफ़ी इमोशनल और डिप्रेस्ड है। दोस्तों, rishi kapoor की आत्मा की शांति के लिए एक लाइक तो बनता है और अगर आप सबको भी rishi kapoor पसंद थे तो नीचे कमेंट करके अपने दिल का दुख जरूर बयां करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन भी दबा देना ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने को मिले।